शहद से भी ज्यादा मीठा होता है शनिदेव का प्यार। कुंभ राशि को मिलेगा गाड़ी, बंगला और पैसा। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ग्रह नक्षत्रों की लगातार बदलती चाल मनुष्य के जीवन को लगातार प्रभावित करती रहती है। यदि व्यक्ति की राशि में ग्रहों की चाल ठीक है तो इसकी वजह से शुभ नतीजे मिलते हैं, परंतु ग्रहों की चाल ठीक न होने के कारण जीवन में परेशानियां उत्पन्न होने लगती हैं। हर किसी व्यक्ति की राशि उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण मानी जाती है, क्योंकि व्यक्ति अपनी राशि की सहायता से भविष्य से जुड़ी हुई जानकारियां प्राप्त कर सकता है, ताकि हर परिस्थिति के लिए वह पहले से तैयार हो सके। ज्योतिष गणना के अनुसार आज हम आपको कुंभ राशि के बारे में सटीक भविष्यवाणी बताने वाले हैं, जो कि आपकी किस्मत बदल सकती है। शनिदेव का प्यार जो कि शहद से भी ज्यादा मीठा होता है और आपके ऊपर शनिदेव की कृपा भी बरस रही है और इसी के चलते आपको अपने मेहनत से गाड़ी, बंगला और पैसा मिलने वाला है। आपके द्वारा की गई मेहनत रंग लाएगी, घरेलू सुख में वृद्धि होगी। प्रेम जीवन बिता रहे लोगों का समय बेहद खास रहने वाला है। आप अपने रिश्तों को आगे बढ़ाने में सफल रहेंगे। शादीशुदा लोगों का गृहस्थ जीवन जो कि काफी लंबे समय से तनाव से गुजर रहा था, वह दूर होगा। एक दूसरे से प्यार बढ़ेगा। बच्चों की तरफ से कोई खुशखबर मिलने की संभावना बन रही है। दोस्तों, कुछ ऐसे ही महत्वपूर्ण बातें आज की इस वीडियो में बताने वाले हैं, तो इस वीडियो को अभी लाइक करें और शनिदेव जी का आशीर्वाद चाहते हो तो कमेंट में जय शनिदेव लिखना ना भूलें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि किस तरह से आपको अपने मेहनत से गाड़ी, बंगला और पैसा मिल सकता है उसके बारे में। मन में एक अजीब सी बेचैनी बनी रहेगी। अपने रोजमर्रा के कार्यों को पूरा करने के लिए आप कोई झूठ का सहारा ले सकते हैं, लेकिन यह आपके लिए गलत साबित होगा। आप जो भी कठोर कदम उठाएंगे उसका असर लंबे समय तक आपके जीवन पर देखा जा सकता है। आप सामाजिक क्षेत्र में अधिक सक्रिय रह सकते हैं। जो भी कार्य आप सामूहिक रूप से करेंगे उनमें आपको सफलता मिलेगी। परिवार के कुछ सदस्य आपकी बात मानने से इनकार कर सकते हैं। अपनी बातों और विचारों को आप दूसरों के आगे रखने को बहुत ही अधिक उत्सुक हो सकते हैं। परिवार के किसी सदस्य की बात आपको बुरी लग सकती है। आपके दिमाग में एक साथ बहुत से विचार हावी हो सकते हैं, जिसके चलते आप अधिक मानसिक तनाव महसूस करेंगे। धन के मामले में आपको सावधानी बरतने की आवश्यकता है।
आप किसी को भी पैसा उधार मत दीजिएगा। जमीन जायदाद से जुड़े हुए मामलों के लिए समय कमजोर रहेगा। व्यापार से जुड़े हुए लोग अगर कोई नया समझौता कर रहे हैं तो ठीक प्रकार से सोच विचार अवश्य कीजिएगा। अगर हम कुंभ राशि की धनराशि पर की बात करें तो समय के साथ साथ आपकी सोच बेहतर होती जा रही है। आपके लगातार प्रयास आपको न केवल नौकरी में उन्नति दिलाएगी, बल्कि अपनी मेहनत का भी पूरा फल मिलेगा। दुश्मन और विवादों से आपका पाला पड़ता रहेगा, लेकिन आपके मजबूत इरादे आपको आपके लक्ष्य पूरा करने में मदद करेंगे। आपके लिए एक शानदार दिन है, क्योंकि आपके जीवन का हर पहलू अब जगमगा रहा है। अगर हम कुंभ राशि की करियर राशिफल की बात करें तो कार्यक्षेत्र में आपको अपनी छिपी हुई प्रतिभा को दिखाने का पूरा मौका मिलेगा। आप लोगों को बता सकेंगे कि आप क्या काम बहुत अच्छी तरह से कर सकते हैं। अगर आप अपने लक्ष्य निर्धारित कर लें और फिर उन्हें प्राप्त करने के लिए योजना बनाएं तो आपको लाभ अवश्य होगा। अगर हम कुंभ राशि की लव राशिफल की बात करें तो आपके सितारे बता रहे हैं कि किराएदारों या अपने अधीनस्थ लोगों से मेलजोल बढ़ाने के लिए यह समय उपयुक्त है। अगर रिश्ता नया है तो इस राह पर धीरे-धीरे कदम बढ़ाएं। ऐसा करने से आप जल्द और अच्छे से एक दूसरे को जान पाएंगे। अगर हम कुंभ राशि की स्वास्थ्य राशिफल की बात करें तो आप खुद को ऊंचाई पर महसूस करेंगे। आपका आत्मविश्वास और बल भी ऊंचे रहेंगे, जिससे आप किसी भी कार्य को कर सकेंगे। आप अपने दृढ़ निश्चय और सकारात्मक ऊर्जा का प्रयोग नए कार्य प्रारंभ करने में कर सकते हैं। आप अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए कार्यकारी नीति अपनाएं। तो दोस्तों, यह थी कुंभ राशियों के बारे में। अब बात करते हैं, इस तरीके से करेंगे शनिदेव की पूजा तो जरूर बरसेगी शनि कृपा, हर दुख दूर करेंगे न्याय के देवता। शास्त्रों के अनुसार देखा जाए तो ग्रहों का प्रभाव बहुत ही प्रबल माना गया है। अगर शनि ग्रह की बात की जाए तो यह ग्रह सबसे प्रभावी ग्रह माना जाता है। यदि किसी व्यक्ति की कुंडली में इसकी स्थिति ठीक नहीं है तो इसकी वजह से जीवन में बहुत से कष्ट और दुख आने लगते हैं। सभी ग्रहों में शनि ग्रह का मनुष्य पर सबसे ज्यादा हानिकारक प्रभाव पड़ता है। शनिदेव के नाम से ही लोगों के मन में भय बैठा जाता है। सभी लोग यही चाहते हैं कि उनके ऊपर शनि का बुरा प्रभाव ना पड़े। अगर कोई व्यक्ति शनि की साढ़े साती से पीड़ित है तो इसकी वजह से उनके अनेक प्रकार के दुख, विपत्ति उत्पन्न होने लगती है। शनिदेव सूर्यपुत्र हैं, जिसकी वजह से यह बेजोड़ शक्तियों के देवता माने गए हैं। शास्त्रों के अनुसार शनि देवता व्यक्ति को कर्मों के अनुसार ही फल देते हैं।
अगर आप शनिवार के दिन शनिदेव की पूजा करते हैं तो इससे आप दुख, दरिद्रता, रोग, शोक से छुटकारा प्राप्त कर सकते हैं। आज हम आपको शनिवार व्रत की पूजा कैसे शुरू करनी चाहिए और इसकी पूजा विधि क्या है और इसके बारे में जानकारी क्या है, आज हम आपको देने जा रहे हैं। सबसे पहले बात करते हैं शनिवार की व्रत कब शुरू करें। शास्त्रों के अनुसार देखा जाए तो जो लोग शनिवार का व्रत करना चाहते हैं वह किसी भी शनिवार से शुरू कर सकते हैं। अगर आप श्रावण मास में शनिवार का व्रत शुरू करते हैं तो इसका बहुत ही विशेष महत्व माना जाता है। अगर आपने शनिवार का व्रत शुरू कर दिया है तो आप सात, उन्नीस, पच्चीस, तैंतीस या इक्यावन शनिवार का व्रत करें। इससे आपके जीवन के सभी कष्ट दूर होंगे। अब बात करते हैं शनिवार व्रत कैसे करें। जानिए शनि व्रत की पूजा विधि। अगर आप शनिवार का व्रत कर रहे हैं तो आप इस दिन ब्रह्म मुहूर्त में उठ जाए। इसके बाद आपको किसी नदी या कुएं के जल से स्नान करना होगा। स्नान करने के पश्चात आप पीपल के वृक्ष पर जल अर्पित कीजिएगा। शनिवार के दिन आप शनिदेव की पूजा के दौरान लोहे से बनी हुई शनि देवता की मूर्ति को पंचामृत से स्नान कराएं। इसके पश्चात आपको मूर्ति को चावलों से बनाई चौबीस दल के कमल पर स्थापित करना होगा। शनिवार व्रत करने वाले भक्तों को शनिदेव की प्रतिमा की विधि विधान पूर्वक पूजा करनी चाहिए। आप शनिदेव के किसी भी मंदिर में जाकर नीले रंग के फूल अर्पित करें। इससे आपको विशेष लाभ प्राप्त होगा। आप शनिदेव की मूर्ति की पूजा काले तिल, धूप, दीप, काला वस्त्र और तेल आदि से कीजिएगा। शनिदेव की पूजा के दौरान आप शनिदेव के दस नाम कोनस्थ, कृष्ण, पिप्पला, सौरी, यम, पिंगलो, रुद्रोतको, बब्रू, मंद, शनिश्चर इनका उच्चारण कीजिएगा। इसके पश्चात पूजा पूरी होने के बाद आप पीपल के वृक्ष के तने पर सूत के धागे सात परिक्रमा से बांधे। तो दोस्तों, आप बात करते हैं शनिवार व्रत में कौन सी चीजें खाना चाहिए। अगर आप शनिवार का व्रत कर रहे हैं तो आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि व्रत के दौरान भोजन सूर्यास्त से दो घंटे पश्चात करें। शनिवार का व्रत करने वाले भक्तों को एक समय का ही भोजन करना चाहिए। आप भोजन में उड़द के आटे से बनी हुई चीजें, उड़द की दाल की खिचड़ी अथवा दाल खा सकते हैं। इसके साथ ही आप कुछ तला हुआ भोजन या फिर फल में केला खा सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी कुछ पूजा विधि जो कि शनिवार के दिन इस तरह से करने से आपकी हर दुख दूर करेंगे न्याय के देवता। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो एक लाइक जरूर करेगा, साथ ही हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब करेगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।